भारत में दुनिया के सबसे ज्यादा युवा रहते हैं और इसलिए यहां पर जो बेरोजगारी की त्रासदी है वो भयावह है, वो टिकिंग टाइम बॉम्ब है। बीजेपी की राज्य सरकारों ने और खुद बीजेपी की केंद्र सरकार ने बेरोजगारी को भयावह बना दिया है। हरियाणा में 10 साल सत्ता में रहने के बाद जब आज चुनाव के मुहाने पर हम पहुंचे हैं तो हरियाणा की बेरोजगारी मुंह बाकर खड़ी है। वहां के लोग या तो इजराइल के युद्ध क्षेत्र में जाने को तैयार हैं या बेचारे डंकी करने को मजबूर हैं, नहीं तो सफाई कर्मचारी बनने को भी तैयार है। पांच हजार सफाई कर्मचारियों के पद निकले, जिसमें से छियालीस हजार ऐसे आवेदन आए जो पोस्ट ग्रेजुएट और ग्रेजुएट थे। छह हजार पोस्ट ग्रेजुएट्स ने और चालीस हजार ग्रेजुएट्स ने आवेदन दिया। एक लाख बीस हजार इसमें से बारहवीं पास भी थे जिन्होंने इस पद के लिए आवेदन दिया। यहां तक कि एक टीचर जो दस बारह हजार कमाता था वो भी इस कच्ची नौकरी के लिए उसने भी आवेदन दे डाला। ये असलियत है हरियाणा की। और हरियाणा ही क्यों, देश का क्या हाल किया है नरेंद्र Modi जी ने। जिस आईआईटी को टिकट टू सक्सेस माना जाता था, आईआईटी में होने का मतलब दुनिया के सारे सपने पूरे हो जाएंगे, हमने दुनिया पार कर ली, उस आईआईटी में आज आईआईटी मुंबई में पिछले साल जिस आईआईटी में 18% प्लेसमेंट नहीं हुए थे छात्रों के, अब 25% छात्रों के प्लेसमेंट नहीं हुए। एक चौथाई आईआईटी बॉम्बे के छात्र का प्लेसमेंट ही नहीं हो रहा है। और यही नहीं, आईआईटी का मतलब है कि सफलता की हर सीढ़ी आप चढ़ते जाएंगे, और आज आईआईटी के छात्रों की यह हालत हो गई है अर्थव्यवस्था के चरमरा जाने के कारण कि बमुश्किल तीस हजार की नौकरी मिल पा रही है। जब रोजगार के लिए कोई आवाज उठाता है तो उसके ऊपर या तो लाठियां बरसाई जाती है या आंसू गैस के गोले दागे जाते हैं या जानवरों की तरह, भेड़ बकरियों की तरह उनको गाड़ियों में भरकर थाने का लिया जा जाता है। तो नरेंद्र Modi जी, जब कोई रोजगार मांगता है तो आप उसको पकौड़े तलने की हिदायत देते हैं, लेकिन इतना आक्रोश है युवाओं में, इतना गुस्सा है युवाओं में जो अपने भविष्य की बात करना चाहते हैं कि उनको समझ में नहीं आता कि वो बात क्या करें। लेकिन असलियत एक ये भी है कि जब चुनाव के मुहाने पर हम खड़े हैं तो इस बात पर विचार करिएगा, हरियाणा का युवा पंद्रह हजार की कच्ची सफाई कर्मचारी की नौकरी करने को मजबूर है क्योंकि और कोई नौकरी और कोई रोजगार है ही नहीं उसके लिए। आईआईटी के छात्रों को नौकरी नहीं मिल रही, नौकरी मिल रही है तो कम पैसों पर मिल रही है। आईआईएम के बच्चे प्लेस नहीं हो रहे हैं। देश को इस कगार पर आप ले आए हैं, तो आपके जन्मदिन को बेरोजगारी दिवस नहीं तो और क्या मनाया जाए।